हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों हम आज आपको रेलवे एनटीपीसी और ग्रुप डी की परीक्षा में पूछे गए प्रश्न जो RRB JE constable SI ALP आदि परीक्षाओं में पूछे गए प्रश्न हैं, उसमें हम आपको रसायन विज्ञान पदार्थ चैप्टर से प्रश्न संख्या वन से टेन कराने वाले हैं। इसमें हम यूथ कंपटीशन टाइम की बुक द्वारा कराने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं, बने रहेगा वीडियो में अंत तक। क्वेश्चन नंबर वन, निम्नलिखित में से किसके अणुओं के बीच आकर्षण बल अधिकतम होता है? तो यह ग्रुप डी में पूछा गया प्रश्न है। तो इसका सही आंसर क्या है, जल्दी से कमेंट बॉक्स में दीजिए। तो इसका सही आंसर है डी, ठोस के अणुओं के बीच आकर्षण बल अधिकतम होता है। तो डी इसका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर दो की तरफ चलते हैं। पदार्थ के संदर्भ में निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है? सही नहीं है। पदार्थ के कणों के बीच आ, कोई आकर्षण बल नहीं होता है, यह गलत बात है। पदार्थ के कण द्रव और वायु में सतत स्थानांतरित होते हैं, ये ये भी सही है। पदार्थ कणों से बना होता है, ये भी सही है। पदार्थ के कणों के बीच अंतर होता है, ये भी सही है। तो इसका नहीं पूछा है, मतलब कौन सा कथन नहीं है, नहीं है, तो इसका ए नहीं है, तो इसका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर तीन, ठोस के कणों के संदर्भ में निम्न में से कौन सा सही है? सही है, उनके बीच अंतराल होते हैं। क्वेश्चन नंबर तीन में वे यादृच्छिक रूप से गतिशील होते हैं, उनमें व्यवस्थित तरीके से विन्यासित होते हैं, उनमें न्यूनतम आकर्षण होता है। इनका कौन सा सही है? व्यवस्थित तरीके से विन्यासित होते हैं। तो तीसरा इसका सही आंसर है सी। क्वेश्चन नंबर चार, अभी तक वैज्ञानिकों द्वारा पदार्थ की कितनी अवस्थाएं तय की गई हैं? तो पदार्थ की पांच अवस्थाएं ज्ञात की जा चुकी हैं। एक ठोस है, एक द्रव है, और गैस है, और एक प्लाज्मा है, एक है बोस आइंस्टीन। पदार्थ की पांच अवस्थाएं खोजी जा चुकी हैं। क्वेश्चन नंबर पाँच, नीचे दी गई आकृति से क्या अनुमान नहीं लगाया जा सकता? नहीं लगाया जा सकता है। Solid, liquid, gas, plasma.
पदार्थ की चारों अवस्थाएं को प्रमाणिक व्याख्या देखी जा सकती है, ये बिल्कुल सही है। प्लाज्मा एक तरल पदार्थ है, ये गलत है। यह आकृति पदार्थ की चौथी अवस्था यानी प्लाज्मा को प्रदर्शित करती है, ये यह भी बिल्कुल सही है। यह आकृति पदार्थ की विभिन्न अवस्थाओं के बारे में जानकारी प्रदान करती है, यह सही है। तो कौन सा अनुमान नहीं लगाया जा सकता? तो इसका बी इसका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर छः में विसरण अत्यधिक तीव्रता से होता है। विसरण, विसरण का अर्थ है फैलना या निकलना। तो गैसों में तो गैसों में विसरण की दर अधिक होती है क्योंकि बहुत। क्वेश्चन नंबर सात, यदि अमोनिया गैस है तो कपूर क्या है? अमोनिया गैस होती है तो कपूर क्या है? कपूर एक ठोस है, तो बी इसका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर आठ, निम्नलिखित में से कौन सा गलत है? कौन सा गलत है? पदार्थ के कण स्थिर अवस्था में नहीं होते हैं, ये स्थिर अवस्था में नहीं होते, तो इसका सही आंसर है। पदार्थ बहुत छोटे छोटे कणों होते हैं, ये सही है। पदार्थ के कण एक दूसरे को आकर्षित करते हैं, ये भी सही है। पदार्थ के कणों के बीच रिक्त स्थान होता है, ये भी सही है। ALP में पूछा गया प्रश्न है ये, तो कौन सा गलत है? पहला इसका पहला गलत है, तो ए इसका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर नाइन, एक शुद्ध पदार्थ है, एक शुद्ध पदार्थ है चीनी का घोल, मीथेन, दूध, वायु। तो मैथेन यानी एक गैस है, ये शुद्ध पदार्थ है। वायु अनेक तत्वों का मिश्रण है, दूध में भी मिश्रण होता है कई विटामिन का, चीनी का घोल में भी मिश्रण होता है पानी का, तो शुद्ध पदार्थ है मीथेन। क्वेश्चन नंबर टेन, निम्नलिखित में से कौन सा विद्यमान विधान सत्य है? दृढ़ता, ए दृढ़ता पदार्थ के प्रकार के अनुसार कणों के स्थान के आधार पर आकार बदलता है, यह गलत है। संपीड़ितता यह पदार्थों का वह गुण है जिसके कारण उच्च दा, दाब पर उनका आयतन कम हो जाता है, यह गुण गैसों में पाया जाता है, तो यह बिल्कुल सही है, तो बी इसका सही आंसर है, ये बी है विकल्प नंबर सी में। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Thank you for watching this video. यदि चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thank you.